The Boys का सीजन थर्ड के जो फर्स्ट थ्री एपिसोड थे उसके ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं जिसमें बताया था कि काफी ज्यादा एक इंटरेस्टिंग, एक एक्साइटिंग, एक सस्पेंस वाली सीरीज ये लग रही है। मतलब कि सीजन वन और सीजन टू काफी ज्यादा हिट हुए, काफी ज्यादा लोगों ने पसंद किया, मुझे भी काफी ज्यादा पसंद है। और सबसे अच्छी बात सीजन थर्ड में तो ये है कि ये हिंदी में भी आ रहा है, तो इसलिए ये सीरीज में और ज्यादा इंटरेस्ट बन के आया है। अब जो फर्स्ट थ्री एपिसोड थे उसके बाद फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ ये तीनों एपिसोड भी आ चुके हैं। एक साथ तो रिलीज नहीं हुए हैं लेकिन एक एक करके काफी टाइम बाद आ रहे हैं और तीनों एपिसोड में देख चुका हूं, यानी फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ, और इसी के बारे में चर्चा करने वाले हैं। क्योंकि जो सिक्स्थ एपिसोड में जो मुझे देखने को मिला, अपने आप को मैं कंट्रोल नहीं कर पाया कि इसके ऊपर बात ना करें। भाई साहब मैं काफी टाइम से चाह रहा था कि Homelander की अच्छी खासी धुलाई हो या फिर Homelander का एक असलियत में जाके उसका किसी से सामना हो, क्योंकि जिस तरीके से उसने अपने आप को रिप्रेजेंट कर रखा है लोगों के सामने कि वो सबसे ज्यादा पावरफुल है, लेकिन जो हमारे सामने उसकी एक टेंशन जब सामने आती है, जब फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ एपिसोड हम जब देखते हैं कि यार वो लड़ने से भी डरता है, अगर उसके सामने कोई पावरफुल इंसान है उसी के लेवल का तो उसकी फटके चार हो जाती है, जैसा हमें इस सीरीज के जो फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ है इन एपिसोड में देखने को मिला। और खासकर सिक्स्थ एपिसोड में जो मैं चाह रहा था, जो मेरी इच्छा थी कि भाई इसकी एक बार अच्छे से धुलाई हो, किसी से इसके साथ मिलाओ तो सही जो इसका अच्छे से मुकाबला कर सके, और वो सिक्स्थ एपिसोड में हो जाता है। मतलब पूरा तो नहीं है, मतलब ठीक है, जितना भी इसमें हमें देखने को मिलता है वो मतलब थोड़ा बहुत तो दिल को सेटिस्फाई कर देते हैं। Homelander जब वो Soldier Boy से मिलता है और Soldier Boy भाई साहब जैसे इनकी धुलाई आपस में जो फाइटिंग होती है, सबसे बढ़िया चीज जो मुझे लगती है इस एपिसोड के अंदर, यानी पर्सनली मैं बात करूं सिक्स एपिसोड की, जैसा इसमें हमें वीएफएक्स वीएफएक्स तो बहुत कमाल के हैं जिसने चार चांद लगा दिए हैं इस सीरीज के अंदर। मतलब आपको बहुत एक रेयर ऐसी सीरीज होती है जिनके अंदर आपको वीएफएक्स बहुत अच्छे देखने को मिलते हैं, और मैं ये कह सकता हूं कि The Boys के ऊपर वो वाले वीएफएक्स आपको देखने को मिलेंगे जो एक हाई लेवल की एक मूवी होती है उसमें खर्च किया जाता है पैसा अच्छा खासा, इसके वीएफएक्स पे किया गया है। मतलब बहुत एक मतलब वो क्या कह सकता हूँ कि यार आपको मजा आता है वो देखने का जिस तरीके के इसमें दिखाए गई हैं। और इसमें कोई बाउंड्री नहीं रखी गई है कि आपको बच्चों को ही टारगेट करना है तो बच्चों के लिए वो चीजें रखी जाएंगी, नहीं, इसमें अडल्ट को ध्यान में रखते हुए वो चीजें रखी गई हैं। मतलब कि इसमें वॉयलेंस भरपूर है, कोई भी उसकी लिमिट नहीं है, चीर फाड़ अच्छे खासे से दिखाई गई है, एडल्ट चीजें हैं इसके अंदर वो भी भर भर के इसमें देखने को मिलती हैं। खैर मैं ये नहीं कह रहा हूं कि उनकी वजह से ये इंटरेस्टिंग होती है, लेकिन हाँ जो इसकी रिक्वायरमेंट है वो इसमें दिया गया है, उसमें कोई लिमिटेशन इन्होंने नहीं डाली है, जो बहुत बढ़िया बात है। अब सिक्स्थ एपिसोड में जैसे Soldier Boy और Homelander के आपस में जब लड़ाई होती है और जब बुचर के पास जो पावर हमें देखने को मिलती है और बुचर जब बीच में आता है Homelander की धुलाई करता है, आप उसके दोनों की लड़ाई देखेंगे। और खासकर जो मैंने फेस एक्सप्रेशन जो देखे हैं बुचर के, जो वो हंसता है और जब धो रहा होता है Homelander को, तो उसके मन में यही चल रहा होता है कि यार अब कुत्ते तू आया मेरे सामने, अब मैं तुझको बताऊंगा क्योंकि मेरे पास भी इतनी पावर है जितनी तेरे पास है और धोऊंगा तुझे। और वो सच में बहुत बढ़िया तरीके से Homelander को धोता है और दिल को तसल्ली मिल जाती है और बुचर के मन में कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत राहत आती है कि इस बार उसने अपने दिल की निकाल ली है। हाँ अभी पूरी नहीं निकाली है लेकिन थोड़ी बहुत तो उसने कंप्लीट कर ली है। इसके अलावा यूई का जो करेक्टर है भाई, जैसे वो डर डर के रहा था, जितने भी सीजन हमने देखे हैं, सीजन वन सीजन टू, उसके बाद इसके बाद जैसे पावर आती है फोर्थ फिफ्थ सिक्स एपिसोड में हम देखते हैं तो इसके अंदर जैसे कॉन्फिडेंस आता है, इसके करेक्टर में काफी ज्यादा इंप्रूवमेंट होती है बात करने का, इसमें कैसे कॉन्फिडेंस आ रहा है कि भाई मैं देख लूंगा, मैं तुझे बचा लूंगा, स्टारलाइट को कहता है। फिर यहां पर जो वो Homelander से लड़ाई करता है, इवन ये डरता नहीं है, बहुत इंटरेस्टिंग लगा यार, सच कहूं मुझे। हाँ फर्स्ट सेकंड थर्ड ये भी मुझे बहुत पसंद आए हैं, फोर्थ फिफ्थ भी मुझे पसंद आए, लेकिन सिक्स इसने तो अलग ही लेवल की एक्साइटमेंट रख दी है। फिर सेवंथ एपिसोड आने वाला है, उसको लेकर काफी ज्यादा एक्साइटेड हूं। अब मैं ये देखना चाहता हूं कि Homelander अब आगे क्या करेगा, क्योंकि Homelander की भाई साहब बत्ती गुल कर दी थे सिक्स्थ एपिसोड के अंदर। अब काफी सारी चीजें हैं इस सीजन के बाद या फिर इस एपिसोड के बाद, जैसे हमें देखने को मिला Soldier Boy, भाई साहब ये तो अलग ही लेवल का बंदा है, इसकी तो अलग से ही सटकी हुई है, अब ये बेकाबू हो जाएगा तो इसका क्या करेंगे। Homelander का भी भाई अब तो कह सकते हैं कि यार डाउन हो चुका है। मतलब पूरा एक सीजन थर्ड के सिक्स एपिसोड तक बात करूं, दिल गार्डन गार्डन हो जाता है इन सब चीजों को देखकर, जैसा इसके अंदर देखने को मिल रहा है। स्टोरी बहुत बढ़िया है, वीएफएक्स बहुत कमाल के हैं, कोई लिमिटेशन इनके अंदर नहीं रखी गई है, एडल्ट चीजें हैं, वॉयलेंस बहुत ज्यादा है। मतलब ये नहीं कहूंगा कि मैं उनको बढ़ावा दे रहा हूं, लेकिन जो इसकी रिक्वायरमेंट है जैसे मैंने कहा वो इसमें रखी गई है। बच्चों के लिए तो बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी नहीं का मतलब होता है बिल्कुल भी नहीं है। ऐसा नहीं है कि जाकर देखने लग जाओ और मैं ऊपरी तौर पर ऐसा बोल रहा हूं, नहीं भाई साहब, इसमें फुल ऑन मतलब ऐसे ऐसे सीन है, खासकर भारत के अंदर जब इसमें रिलीज करने की बात आई है तो कुछ सारी कुछ चीजों को उसमें ब्लर किया गया है, तो वो सब चीजें आई देखने को हमें मिल रही हैं। जो हिंदी डब है उसके अंदर भी कुछ चीजों को कम किया गया है, तो वहां पर एक तरीके से लिमिटेशन में आई है। और इसमें केवल बुचर, यूई या Homelander यही करेक्टर नहीं दिखाए जाते हैं, और भी सारे करेक्टर्स हैं जिनके ऊपर हमें मतलब बहुत अच्छा उनकी डेवलपमेंट, उनके ऊपर जैसे स्टोरी दिखाने देखने को मिली है, वो भी बहुत ज्यादा पसंद आता है। आ, मतलब जो हमारा इंटरेस्ट इसके अंदर स्टार्टिंग से था, ऐसा नहीं कहूंगा कि उतना ही है, बल्कि उससे ज्यादा हो गया है। ऐसा कम हो रहा है कि जो सीजन्स पुराने थे उन्होंने उतने ही लेवल की इंटरेस्टिंग रखी हो या फिर उससे और ज्यादा बढ़ाया हो, ये वो वाली सीरीज है। मतलब इसने टक्कर दे रखी है अच्छी खासी मार्वल और डीसी को जाकर आप देखें तो भाई साहब इनसे सीखो, इतना बढ़िया करेक्टर डेवलपमेंट या फिर इतने बढ़िया बढ़िया वीएफएक्स, इतनी बढ़िया स्टोरी, कोई लिमिटेशन नहीं। वरना काफी सारी सुपर हीरोज की हम जो मूवीज या सीरीज देखते हैं उसके अंदर भी कोई भी वॉयलेंस वाला सीन होता है, चीर फाड़ वाला, तो कैमरा कहीं और घुमा देते हैं या फिर हमें दिखाते नहीं, या फेशियल एक्सप्रेशन हमें दिखा देते हैं, वो चीजें नहीं।
इसमें बाकायदा वो चीजें दिखाई गई हैं कैसे चीरफाड़ होती है, खासकर जो ए ट्रेन है ब्लू हॉक के साथ जो वो करता है वो बहुत एक भयानक दृश्य था जो मैंने देखा है। ओवरऑल मेरा काफी बढ़िया एक्सपीरियंस रहा है, मुझे बहुत ज्यादा पसंद आई और एक्साइटेड हूँ इसका सेवन्थ एपिसोड या फिर ये पूरी सीरीज जब जो कंप्लीट होगी तो एक अलग ही मतलब मजा आएगा। खैर आप लोगों ने अगर ये सीरीज देख रखी तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी। अगर नहीं देखी है तो देखो अडल्ट हो तो ही जाकर इसको देखना, वरना जरूरत नहीं है और सच में कोई जरूरत नहीं है। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।